दर्शकों नमस्कार, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संजय मिरे। दर्शकों, INBCN के स्टूडियो में आज खास मुलाकात इस प्रोग्राम के लिए आज के हमारे मेहमान हैं प्रादेशिक परिवहन विभाग के डॉक्टर रूप कुमार बेलसरे जी, जो कि आज यहाँ पे आए हुए हैं। उप प्रादेशिक परिवहन अधिकारी nagpur शहर के तौर पे वे कामकाज करते हैं। दर्शकों, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज का हमारा विषय है रोड सेफ्टी और जनजागृति। रास्ता सुरक्षा के बारे में हम आज, आज के हमारे मेहमान डॉक्टर रूप कुमार बेलसरे साहब से जरूर बात करेंगे, लेकिन दर्शकों, हमारे इस खास मुलाकात कार्यक्रम की यह परंपराएं होती है कि हम अपने आने वाले मेहमान का सबसे पहले परिचय करवाते हैं। तो मैं डॉक्टर रूप कुमार बेलसरे साहब, जो कि आज के हमारे खास मुलाकात इस कार्यक्रम के जो मेहमान हैं, उनके बारे में मैं ये बता देना चाहता हूँ कि सर, आपकी जो पढ़ाई है bachelor of veterinary science, master of veterinary science, अनुवांशिक शास्त्र के साथ साथ आपने कड़कनाथ मुर्गी पर पीएचडी भी किया है। इतने नहीं तो सर, आपने डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग भी किया है, और यही नहीं तो आपने एलएलबी और एलएलएम मुंबई से किया है। आपने एमबीए साउथ अमेरिका से किया है। साथ ही साथ दर्शकों, डॉक्टर, डॉक्टर साहब जो कि आज के हमारे बेलसरे साहब है, इन्होंने doctor of medicine in homeopathy भी किया है। तो इतनी बड़ी पर्सनैलिटी हमारे साथ में आई है। और आपके इनके बारे में मैं बता देना चाहता हूँ दर्शकों कि सर, आपने न्यू दिल्ली से एडवांस इंग्लिश कोर्स जो लाजपत नगर से किया है, और साथ ही साथ इंस्टीट्यूट ऑफ जर्नलिज्म दिल्ली से किया है। पिछला, पिछले 18 वर्षों से परिवहन विभाग में आप कार्यरत हैं, फिलहाल प्रादेशिक अधिकारी के तौर पर कामकाज कर रहे हैं। तो दर्शकों, ये था इनका परिचय। अब हम इनसे जरूर कुछ बातें पूछेंगे जो आपके दिल में हैं। कई दर्शकों के हमारे को कॉल आए थे और उन्होंने ये कहा था कि संजय जी, आप जब भी ऐसे बड़े अधिकारी आरटीओ के आते हैं तो आप जरूर उनसे ये सवाल पूछिए। उन्हीं में से सर एक स-, कुछ सवाल है जो हमारे दर्शकों के हैं। मैं कार्यक्रम की शुरुआत में फिर से एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं। तो डॉक्टर बेलसरे साहब, ये रहा मेरा पहला सवाल। सर, हमारे भारत देश में पिछले कई सालों से सड़क दुर्घटनाएं हैं जो बड़े पैमाने पर हो रही है और इसमें कई जानें भी जा रही हैं। इस पर आपका, अ, क्या कहना है, क्या कहना चाहोगे कि आखिरकार क्यों ऐसे सड़क दुर्घटनाएं होती है और इसमें जानें क्यों जाती है और इसकी रोकथाम कैसे की जाती है? क्या कहना चाहोगे अ, डॉक्टर रूप कुमार बेलसरे साहब आप?
संजय सर, आपने मुझे मौका दिया इसलिए मैं आपको पहले तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और आपने एक ऐसे विषय के ऊपर मुझे बुलाया है कि जिसमें ये इतना महत्वपूर्ण विषय है भारत में कि इसके ऊपर में हर इंसान को जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो आपने जो सवाल पूछा है कि क्या कारण है कि जिसकी वजह से रोड एक्सीडेंट्स और ये सब हो रहे हैं, तो संजय जी मैंने बहुत बार, अभी मैं पिछले कई सालों से, जब से मैंने आरटीओ में एंट्री लिया था, 18 साल से मैं रोड सेफ्टी के ऊपर में बहुत कुछ कार्यक्रम लिए हैं और दिए भी है, बहुत सारे उनको प्रबोधन किया है इंस्टीट्यूट्स, बहुत सारे कॉलेजेस में।
जी।
तो मुझे सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या कारण है कि जिसकी वजह से इतने सारे एक्सीडेंट्स हो रहे हैं।
जी।
अभी हम अगर अपना हमारे देश का एस्टिमेट देखते हैं तो आपने देखा होगा कि हमारे देश के अंदर में हर साल तकरीबन पाँच से साढ़े पाँच लाख एक्सीडेंट्स होते हैं, जिसमें से तकरीबन डेढ़ लाख के आसपास लोग अपनी जान गंवाते हैं और तीन साढ़े तीन लाख लोग अपने इंजर्ड होते हैं। और बहुत सारे तो इंजर्ड इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि किसी का हाथ नहीं रहता, किसी का पैर नहीं रहता, किसी का बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं। और ये जो एस्टिमेट है वो बढ़ते ही जा रहा है। जैसे भी हमारा भारत का अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले हमारे देश के अंदर में तमिलनाडु जो स्टेट था, यहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते थे। सेकंड नंबर पे था अपना मध्य प्रदेश और थर्ड नंबर पे महाराष्ट्र आता था।
जी।
लेकिन अभी नया एस्टिमेट लिया तो तमिलनाडु को जब पता चला कि इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम, तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे कुछ उपाय योजना की है जिसकी वजह से उनके यहाँ पर एक्सीडेंट्स का रेट बहुत कम हो गया। और अभी क्या हो गया कि वो थोड़ा उत्तर प्रदेश की तरफ शिफ्ट हो गया है ग्राफ। उसके बाद में अभी सेकंड, लेकिन हम थर्ड नंबर पे हैं। पहले भी हम थर्ड नंबर पे थे, अभी भी थर्ड नंबर पे है।
क्या कारण है, हम क्यों इसमें तब्दीली नहीं कर पा रहे, क्यों नहीं आगे जा रहे हैं?
हमारे देश के अंदर में हमारा महाराष्ट्र स्टेट जो है एक पुरोगामी और बहुत प्रगतिशील ये ये है। यहाँ पर कम से कम आप देखोगे तो पचास हजार किलोमीटर की सड़कें हैं जो पूरे इंडिया के अंदर में कोई भी स्टेट में नहीं है, जो महाराष्ट्र में है।
जी।
अच्छा, दूसरा ऐसा है कि हमारे यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उसमें टू व्हीलर्स के एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। अच्छा, साथ में बहुत सारे एक्सीडेंट्स ऐसे भी है कि जैसे कार के एक्सीडेंट्स हैं, ये भी आपने देखे होंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण कारण है कि किस वजह से एक्सीडेंट्स हो रहे हैं।
यस।
तो हमने जो एस्टिमेट निकाला है उसमें हमको सबसे पहले पता चला ये चल रहा है कि कुछ लोग जो होते हैं जो शराब पी के गाड़ी चलाते हैं, तो शराब पी के गाड़ी चलाने के बाद में हमारे जो सेंसेस होते हैं वो डिसेप्टिव हो जाते हैं, उसमें कंट्रोल नहीं रहता है।
बिल्कुल।
और बहुत सारे जो आपने देखा होगा कि बड़े बहुत सारे एक्सीडेंट जैसे भी छुट्टी के दिन, जैसे संडे के दिन वगैरह है, शराब पी के गाड़ी चलाने के एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, उसमें बहुत सारे जान गंवा बैठे हैं और बहुत बहुत कुछ प्रॉब्लम होते हैं। सेकंड सबसे इम्पोर्टेंट जो मैंने देखा है तो डिस्ट्रैक्शन होता है। यानी आप देखोगे कि जैसे भी इंसान अपना गाड़ी चला रहा है लेकिन उसके दिमाग में बहुत अलग-अलग विचार चल रहे हैं, तो वो क्या हो रहा है कि कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा है रास्ते पे, और वो डिस्ट्रैक्शन ऑफ माइंड जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है जिसकी वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट्स हो रहे हैं।
यस।
तो तीसरा और तीसरा रीज़न हमने देखा है कि डिस्ट्रैक्शन के बाद में जो तीसरा सबसे बड़ा रीज़न हमने देखा है कि बहुत सारे लोग क्या होता है कि आजकल मोबाइल पे, फ़ोन पे बात करते करते आगे बढ़ते हैं और जिसकी वजह से क्या होता है कि पूरा कंसंट्रेशन मोबाइल के अंदर होता है तो सड़क पे स्टीयरिंग पे ध्यान नहीं रहता है और सड़क पे ध्यान नहीं रहता है, इसकी वजह से भी एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। उसके साथ में फिर अभी आप देखा जाए तो ये जो अलग अलग जो आपको मैं बता रहा हूँ बातें, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप देखो कि सेवेंटी एटी परसेंट जो है ना ड्राइवर की मिस्टेक होती है। अच्छा, रोड इंजीनियरिंग के बारे में बहुत कुछ था, रोड इंजीनियरिंग अच्छा नहीं था पहले, अभी लेकिन अभी जो नए रोड्स बन रहे हैं वो काफ़ी सिस्टमेटिक बन रहे हैं और उसमें रोड इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। साथ में एक्सीडेंट्स नहीं होना चाहिए, इसके लिए बहुत सारी उपाय योजनाएँ की गई है। और हमारे राष्ट्र के जो हमारे nagpur और हमारे महाराष्ट्र के जो परिवहन मंत्री जी नितिन गडकरी जी, इन्होंने भी इतना अच्छे तरीके से पूरे भारत देश का संचालन किया है रोड सेफ्टी के ऊपर में, और साथ में रोड रोड्स जो उन्होंने सीमेंट कंक्रीट के किए, जिसकी वजह से वो पिछले अगले पचास से सौ साल में वो कंक्रीट के जो रास्ते उसको कुछ होगा नहीं, इस प्रकार से अच्छे से अच्छे रास्ते हमारे साथ में। और हमारे nagpur शहर में भी बहुत अच्छा, अपना nagpur शहर में भी बहुत अच्छा विकास हुआ है। तो इस प्रकार से चल रहा है और उसकी वजह से जो एक्सीडेंट्स का जो रेट हो रहा है वो अभी धीरे धीरे कम कम होते जा रहा है। तो जन जागृति जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, ये मेरा आपका पहले आपका सवाल का जो जवाब था।
तो बिल्कुल डॉक्टर बेलसरे साहब ने जिस अंदाज में ये बात कही है और जो उन्होंने जिस प्रकार से ये जो बताया है, बड़ी ही दिलचस्प बातें बताई है, क्योंकि अक्सर हम ये देखते हैं कि लोग जो अपने वाहन जो है बहुत ही तेज रफ्तार के साथ चलाते हैं, अधिकतर लोग ड्रंक बहुत ड्रिंक किए हुए रहते हैं, जिसके चलते बहुत एक्सीडेंट होते हैं। इतने नहीं तो कुछ लोग भले ही ड्रिंक ना करें, मगर जब वे जब अपना वाहन को चलाते हैं तो कहीं ना कहीं उनका कंसंट्रेशन लूज होता है, क्योंकि चलाने का एक उनका नज़रिया अलग होता है, मगर दिमाग में कुछ सत्रह बातें चलती है। ये भी एक रीज़न है जिसके वो तो
नहीं, ओवर स्पीडिंग तो है, ओवर स्पीडिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट सब है, तो जितना ज़्यादा ओवर स्पीडिंग करेंगे उतना ज़्यादा कंट्रोल लॉस हो जाता है।
बिल्कुल, तो कहने का मतलब है कि अपनी वाहन चलाते समय अपनी मानसिकता भी उतनी बरकरार रखना चाहिए और पूरा कंसिस्टेंटली उन्हें गाड़ी चलाना चाहिए। और जो जैसे सर ने थर्ड बात बोला, बहुत ही मार्मिक बात बोला। हम अक्सर देखते हैं बेलसरे साहब कि जब भी लोग वाहन जब चलाते हैं, चाहे टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, अधिकतर फोर व्हीलर वाले लोग अपना मोबाइल हाथों में लिए, एक हाथ में स्टीयरिंग लिए ड्राइव करते हैं, तो इससे भी बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट का रेशो बढ़ा हुआ है।
बहुत सही।
इस और दर्शकों को आप ध्यान दें, अगर आपके परिवार में कोई इस प्रकार के अगर वाहन चलाते हैं तो उन्हें ज़रूर उनको ये बात कहना कि ऐसा कभी मत करना, रोकथाम कीजिए, क्योंकि यदि हम घर से ही अगर हमारे बच्चों को, हमारे परिवार को, हमारे मित्र मंडली को हम शिक्षित नहीं करेंगे तो हो सकता है कि ये ग्राफ बढ़ सकता है। आरटीओ अपना अच्छा कामकाज कर रही है, बावजूद उसके साथ दूसरा सवाल मेरा ये भी था बेलसरे साहब कि कई लोग हेलमेट पहनना बोले तो उनके लिए एक टेढ़ी खीर साबित हो रही है, या वो उनको लगता है कि ये कोई फैशन है क्या, या उनके बाल खराब होने जा रहे, या उनका सौंदर्य कहीं ना कहीं खराब होने की कगार पे है। ऐसा मानते हुए देश में अक्सर हेलमेट पहनना ये भारत सरकार ने अनिवार्य किया है, बावजूद उसके बेलसरे साहब आज भी जो लोग हेलमेट पहनने में उदासीनता रखते हैं, इसका क्या कारण हो सकता है? क्या कहना चाहोगे, क्या कहता है आपका अनुभव?
ऐसा है कि हेलमेट और सीट बेल्ट, इसके ऊपर में तो हम बहुत ज़्यादा लोगों को बोलते हैं कि आप हेलमेट और सीट बेल्ट बहुत ज़रूरी है हमारे सर में पहनने के लिए, क्योंकि जब हेलमेट पहनते हैं तो हमारे शरीर का जो अंग है, जो हमारा सिर है, इसके अंदर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं।
जी।
जैसे आपने देखा होगा कि medulla oblongata, optic chiasma, cerebrum, cerebellum, बाद में आपके एडिनोहाइपोफाइसिस, न्यूरोहाइपोफाइसिस, अलग एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड्स, तो ये सारे के सारे जो अवयव है जो हमारे पूरे मास्टर ऑफ ऑर्केस्ट्रा, यानी हमारे शरीर का हर एक अंग इंटरनल से लेके एक्सटर्नल तक के, everything is control by our brain, और उसको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। देखो क्या होता है कि एक्सीडेंट्स में अगर बाई चांस हाथ कट गया या फिर उसमें फ्रैक्चर हो गया, कुछ हो गया, तो उसको आजकल रिप्लेसमेंट हो सकता है। उसके अंदर में बहुत सारे अपने स्प्लिंट्स डाल के या फिर उसको अलग-अलग प्रकार का मेडिकल साइंस बहुत डेवलप हो गया। लेकिन दोस्तों मैं आपको अभी भी बताता हूं कि आज के तारीख में अगर हमारा सर नीचे गिरता है और अगर फट जाता है ना, तो उसके लिए कोई भी प्लास्टर नहीं है। और इसीलिए हमारा जो हेलमेट है ना, वो इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अगर हेलमेट पहन के आप गाड़ी चलाते हो और अगर खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट हो जाए तो आपकी, आपका जो सर, वो बोलते हैं ना, सर अगर बचता है, अगर सर सलामत तो पगड़ी पचास, तो सर सलामत तो पगड़ी पचास।
यस।
हमने भी बीच में एक प्रोग्राम भी लिया था, हमारे आरटीओ साहब माननीय भुयार साहब ने बहुत अच्छा उन्होंने उपक्रम लिया, उसमें उन्होंने वो हेलमेट के ऊपर में भी बहुत अच्छा उन्होंने ये किया था, सर सलामत तो पगड़ी पचास।
जी जी जी।
और इस प्रकार से हमने देखा है कि हेलमेट पहनना बहुत ज़रूरी है।
लेकिन सर लोग जो लोग सीट बेल्ट नहीं पहनते, ऐसे भी लोग देखने में आए हेलमेट नहीं पहनते और दूसरा अधिकतर सीट बेल्ट नहीं पहनते।
नहीं देखो ऐसा होता है, सीट बेल्ट पहनना इतना ज़रूरी होता है क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, तो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में क्या होता है कि हमारा देखो क्या होता है, बहुत बार हेड ऑन कोलिजन अगर होता है या टेल टू हेड कोलिजन होता है, तो क्या होता है कि हमारा जो शरीर है वो विदाउट सीट बेल्ट अगर रहेगा तो it it will be in motion.
या।
तो जैसे अभी 70 या 80 की स्पीड में अगर गाड़ी के साथ में कोलिजन हो जाता है तो दोनों गाड़ी ऑन द स्पॉट एक जगह पे स्टैंड स्टिल हो जाती है, लेकिन हमारा शरीर जो है ना वो 70-80 की स्पीड में वो आगे जाके वो डैशबोर्ड में और उसको कांच पे लग जाता है और उसकी वजह से उसके कांचे पूरे जो है स्क्रीन की कांचे हमारे शरीर में घुस जाती है और शरीर के अंदर में हमारा जो हेड है वो उसको सामने से ईजा हो जाती है और उसकी वजह से आदमी मर सकता है या बहुत गंभीरता जख्मी हो सकता है।
लेकिन जब सीट बेल्ट लगाने की बात है, क्या सिर्फ मात्र ड्राइवर नहीं लगाना जरूरी होता है कि उसके बगल वाले बैठने वालों ने या उनके पीछे में जो लोग बैठे उन्होंने भी लगाना चाहिए?
देखो सब लोगों ने सीट बेल्ट लगाना जरूरी है, क्योंकि आप देखोगे हर एक कार के अंदर आप जितने भी मॉडर्न कार बनी है उसमें हर जगह पे सीट बेल्ट है, ड्राइवर को भी है, ड्राइवर के बगल वाले को भी है, पिछले वालों को भी सीट बेल्ट दी है।
लेकिन मैं अक्सर देखता हूँ कि बहुत सारे लोग सीट बेल्ट पहनते नहीं है। अगर आप सीट बेल्ट पहनते हो और अगर बाई चांस अगर कोई एक्सीडेंट होता है और सीट बेल्ट अगर रहता है तो आपकी जान बचती है, क्योंकि वो उसको पकड़ के रखता है सीट बेल्ट अपने शरीर को। और आ, कभी भी अगर हेड ऑन कोलिजन भी हो जाता है तो प्रॉब्लम्स नहीं आते हैं। या फिर पीछे से भी किसी ने जोर से डैश मारी तो अगर पीछे से अगर मारता है जोर से तो क्या होता है, अगर सीट बेल्ट नहीं पहना तो आपका शरीर जो रहता है एक जगह पे स्टैंड रहता है, एक ही जगह पे रहेगा। लेकिन जोर से अगर आता होता है तो बाहर जाके सर पे मार लग सकता है, तो उसके लिए सीट बेल्ट रखना बहुत ज़रूरी है।
बहुत अच्छी जानकारी डॉक्टर बेलसरे साहब ने दी। बेलसरे साहब ने बात करते हुए यह बताया था कि किस तरह से यदि हम हेलमेट और सीट बेल्ट का यूज़ नहीं करते हैं तो हमारी जान पे आ सकती है, हमारी मौतें हो सकती है, क्योंकि यदि हमारी मौत हो गई तो हमारे परिवार का होगा क्या? क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है जो बड़े कामकाज के लोग होते हैं, जो घर का पालक वर्ग होता है, मुख्य होता है, वही ड्राइव करता है या वो सबसे पहले घर से बाहर निकलता है। ऐसे में यदि वो अगर इस दुनिया में नहीं रहे तो उसके ऊपर में जो डिपेंडेंट पर्सन, जो घर के जो सदस्य लोग के, उनका जीवन मान कैसा होगा, ये भी एक बड़ी सोचने वाली बात है। इसलिए दर्शकों, आपसे गुजारिश करते हैं खास मुलाकात खास मुलाकात इस कार्यक्रम के माध्यम से कि आप सभी सीट बेल्ट जरूर पहनिएगा, हेलमेट पहनिएगा, क्योंकि ये कोई बोल रहा है करके नहीं बल्कि अपने सेफ्टी के लिए पहनिएगा, क्योंकि ये पहनना बेहद ज़रूरी है। बेलसरे साहब, मेरा एक सवाल ये था कि जब सड़क में बड़ी-बड़ी दुर्घटनाएं होती है, सड़क दुर्घटना होने के बाद कई लोग ऐसे होते हैं कि दुर्घटना जरूर देखते हैं लेकिन भाग जाते हैं। ऐसे में आरटीओ की तरफ से ये कहा जाता है कि गोल्डन आवर को बहुत महत्व होता है, तो what is the importance of golden hour? और सर, दुर्घटना के बाद ये गोल्डन आवर होता क्या है, क्या कहना चाहोगे? क्योंकि तमाम दर्शक आपको गौर से देख भी रहे, सुन भी रहे, क्या कहना चाहोगे इस समय में आप?
देखो, ऐसा है कि मुझे थोड़ा पिछले इतिहास में जाना पड़ेगा। पहले ऐसा होता था कि अगर कोई एक्सीडेंट अगर रास्ते पे हो जाता है और अगर बाई चांस वो किसी हॉस्पिटल में अगर पेशेंट्स को लेके जाते हैं तो डॉक्टर भी बोलते थे नहीं नहीं ये तो आ, ऐसा पुलिस केस है, इसलिए पुलिस को पहले बुलाइए। और ये पुलिस को बुलाते बुलाते अगर पुलिस लेट हो जाती तो वो इंसान जो है उसके शरीर में अगर कोई इंटरनल ब्लीडिंग है या कोई ऑर्गन को इंटरनल बाई चांस ईजा हुई है तो उस वजह से क्या होता था कि वो इंसान की मौत हो जाती थी। और ऐसे बहुत सारे इस, और क्या होता है कि देखो संजय जी, मैं आपको बता रहा हूँ कि जब रोड एक्सीडेंट होता है ना तो वो इंसान जो प्रतिभाशाली होता है, आप समझ जाइए कि वो कोई डॉक्टर भी हो सकता है, इंजीनियर हो सकता है, वकील हो सकता है, जो बहुत बड़ा इंसान है, उसकी बहुत सारी ख्याति है, लेकिन एक्सीडेंट में मरने के बाद में तो पूरा जीरो हो जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए अभी। इसलिए फिर सुप्रीम कोर्ट ने, हमारे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी ऐसा एक अध्यादेश निकाला है और वो अध्यादेश पूरे इंडिया के अंदर में उन्होंने पूरा उसको परकुलेट किया है कि कभी भी अगर एक्सीडेंट होता है तो कोई भी पुलिस स्टेशन का जो भी प्रॉब्लम रहेगा तो पहले सबसे पहले उसको गोल्डन आवर में ये पहला जो एक घंटा रहता है उसमें आप हॉस्पिटल में लेके जाइए।
नज़दीक का जो हॉस्पिटल है वहाँ पर लेके जाइए और हॉस्पिटल में जाने के बाद में उस इंसान को पहले भर्ती करना ज़रूरी है, उसको मेडिकल एड मिलना ज़रूरी है। क्योंकि अगर इंटरनल ब्लीडिंग होता है ना तो इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से जो हमारा शरीर के अंदर में हार्ट है, हमारे पूरे शरीर के अलग अलग पार्ट्स है, जैसे भी हमारा यहाँ से बकल कैविटी यानी यहाँ से इसोफेगस, प्रोवेंट्रिकुलस जो पेट है, बाद में छोटी आंत जिसको बोलते हैं ड्यूोडोनम जिजोनम इलियम, उसके बाद में फिर लंबी आंत रहती है जिसको हम बोलते हैं सिकम कोलोन रेक्टम, ये हमारे डाइजेस्टिव पार्ट है। हमारे शरीर के अंदर में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे नर्वस सिस्टम है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, और आपके जितने भी सिस्टम्स है उसको अगर डिस्टर्ब हो जाता है तो एक सिस्टम दूसरे के ऊपर में डिपेंड रहती है। तो इसीलिए क्या होता है, पहले गोल्डन आवर्स के अंदर में जो भी अगर प्रॉब्लम आता है तो उसके अंदर में पेशेंट को किसी भी इंसान ने अगर बाई चांस अगर हॉस्पिटल में लेके गया तो आजकल नया अध्यादेश के हिसाब से वो इंसान को पाँच हजार रुपये तक के उसको एक बख्शिश भी मिल सकता है, ऐसा भी अध्यादेश हुआ। तो वो इंसान का पहले जान बचना बहुत जरूरी है, क्योंकि पता नहीं वो इंसान कितना इंपॉर्टेंट है, वो फैमिली का करता धरता है, वो फैमिली का हेड है, जिसकी वजह से वो अगर एक्सीडेंट होता है उसमें अगर उसकी जान चली जाती है तो घर के पूरे के पूरे पाँच छह सदस्य जो रहेंगे वो पूरे रास्ते पे आते हैं। क्योंकि लोग क्या होता है कि एक या दो दिन के लिए आएंगे, बोलेंगे बहुत बुरा हुआ, लेकिन बाद में वो पूरा का पूरा जो दारो मदार है ना वो घर के इंसान को संभालना पड़ता है।
सर आ, आ, मैं ये पूछना चाहता था आपसे कि जैसे आपने कहा कि गोल्डन आवर में यदि कोई दुर्घटना होती है तो लोगों ने क्या करना चाहिए, लेकिन लोग तो ये सोचते कि यार फिजूल का जो पुलिस का है वो अपने पीछे भी कोई नहीं।
नहीं नहीं, अभी मैं इसीलिए आपको इसी माध्यम से भी
तो मेरा सवाल ये था कि कैसे पुलिस प्रशासन द्वारा हर पुलिस थाने में इस प्रकार के पत्रक गए हुए हैं क्या?
हर पुलिस स्टेशन में गए हैं और हर पुलिस स्टेशन को अभी पूरा है और बताया गया है कि पहला जो पेशेंट है उसका पहले मेडिकल एड मिलना जरूरी है और उसमें अगर आप उसका जिंदा रहेगा उसके बाद में फिर उसकी जो भी पूछताछ आपकी है वो बाद में आप करिए और उसको पहले जान बचाना जरूरी है।
हाँ।
और इस ये जब से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये अध्यादेश लाया तब से बहुत सारे एक्सीडेंट्स होने के बाद में भी बहुत सारे लोग बच गए। तो एक घंटा जो रहता है उसके अंदर में अगर आपने मेडिकल एड जल्दी से नहीं दी तो इंसान की जान जा सकती है, इसलिए उसको वो गोल्डन आवर बोलते हैं। एक घंटे का जो समय रहता है बहुत ही जरूरी समय होता है, उसके अंदर में उसको उसको ये मिलना जरूरी होता है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी जानकारी दी कि गोल्डन आवर होता क्या है और गोल्डन आवर का कैसा फायदा उठाना चाहिए। फायदा मतलब अगले वाले के कामकाज कैसे आना चाहिए यदि कोई बड़ा एक्सीडेंट होता है।
मैं थोड़ा आपको एक थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा, मैं आपको बता रहा हूँ हमारे दुनिया का अगर हमने सिनेरियो लिया तो अमेरिका जो राष्ट्र है वहां पर सबसे ज्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं और उसमें सबसे ज्यादा लोग मरते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद में हमने ये भी देखा है कि सबसे कम एक्सीडेंट्स कौन से जगह होते हैं, तो न्यूजीलैंड एक ऐसी कंट्री है जहां पे सबसे कम एक्सीडेंट्स होते हैं। फिर हमने देखा है कि हमारे इंडिया के अंदर में अब कोशिश करते हैं तो इंडिया के अंदर में भी अभी आप, आप, आपने अगर देखा होगा कि जो हमारे जो प्लस एंड माइनस जो है, जैसे अब आपने देखा होगा कि हर साल तीन लाख लोग मर रहे हैं, तीन लाख लोगों में डेढ़ लाख लोग जो होते हैं इंडिया में मर रहे हैं, तो ये कितना ज्यादा है। और यहाँ पर तो इस चीज को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए। अगर कोई एक छोटी सी बीमारी आती है तो सबके कान खड़े हो जाते हैं, मेडिकल बाद में उसके साथ में जो जितने भी रिलेटेड उसके जॉब्स है, जितने भी फार्मास्यूटिकल कंपनी, सबके आंख कान खड़े हो जाते हैं कि भाई ये मौत हो गई, यहाँ पर इतना प्रॉब्लम। लेकिन मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, एक दिन में भारत में तीन सौ सत्तर लोग मरते हैं, यानी एक जंबो जेट में जितने लोग आते हैं ना उतने लोग एक दिन में मर रहे हैं, लेकिन वो तीन सौ सत्तर से ऊपर चले गए अभी एस्टिमेट, अभी 415 के आसपास आ गया। जो नए स्टैटिस्टिक्स है वो बोल रहे 415 लोग एक दिन में मर रहे भारत में। तो ये ऐसा अगर हो रहा है तो इसमें कोई ज़्यादा देखो क्या है, ध्यान है, अभी सरकार का ध्यान है, सब लोगों का ध्यान है, लेकिन मेरा ये आपको कहना है कि हमारे जो भारत देश की जनता है, मैं आपको सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप कृपया करके ये रोड सेफ्टी के बारे में आप लोगों को ज्ञान दीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप हेलमेट पहनिए और सीट बेल्ट पहनिए ताकि आपकी ज़िंदगी बची रहे। और आप बहुत हमारे देश की बहुत महत्वपूर्ण धरोहर है, आपकी ज़िंदगी को कुछ नहीं होना चाहिए। आप, आपकी ज़िंदगी अच्छी रहेगी तो हमारे देश का भविष्य अच्छा रहेगा। हमारे देश के भविष्य के लिए हम चाहते हैं कि आप अच्छे से अच्छे ध्यान रखिए और आप अपना एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए इसके बारे में सोचिए। और हम लोग तो चाहते हैं, मैं तो अपना, मेरा भी ऐसा है दो ढाई महीने में मैं अगर रिटायरमेंट हो जाता हूँ तो मैं तो रोड सेफ्टी में ज़्यादा से ज़्यादा काम करूँगा। मैं कोशिश करूँगा कि हमारे भारत देश की जनता जो है वो कम से कम लोग मरे और उनको अच्छे से अच्छा मार्गदर्शन करने की मैं पूरी तरह से कोशिश करूँगा।
बिल्कुल काफ़ी अच्छे विचार है और इसी पदचिन्हों पे और भी लोग चले, जैसे कि सर ने कहा है कि गोल्डन आवर में हमें क्या करना चाहिए, किसी भी पुलिस वाले से डरने की ज़रूरत नहीं है। यदि कोई सड़क पे यदि दुर्घटनाएँ होती है, कोई तड़प रहा है, मौत से जूझ रहा है, तो आप फ़ौरन उसे उठा के किसी भी निजी अस्पताल में लेके जाइएगा और उन्हें एडमिट कीजिएगा ताकि उनकी जान बचेगी, उसका तो पुण्य आपको मिलेगा। साथ के साथ ही साथ गवर्नमेंट द्वारा आपको हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये का एक बख्शिश भी मिलेगा। तो अभी कोई ये चिंता मत करना कि पुलिस वाला क्या होगा, वो मेरा बयान लेगा, पहले उनको एडमिट करने के लिए प्रायोरिटी दीजिए। लेकिन सर मेरा एक सवाल ये भी था कि अगर कोई ऐसा एक्सीडेंट होता है, ये ज़रूरी नहीं है कि सभी सरकारी अस्पताल उस जहां दुर्घटना हुई है उस घटनास्थल के अगल-बगल में होंगी, क्योंकि प्राइवेट अस्पताल होते मगर खर्चे बहुत ज़्यादा रहते हैं। ऐसे में जो बड़े जो डॉक्टर रहते हैं वो जो एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, उस समय में एक्सप्लॉइट करते हैं पैसे को लेके कि यानी जब तक पैसे कुछ बढ़ते नहीं उनको एडमिट नहीं करते, इसके ऊपर में क्या प्रकाश डालोगे?
ऐसा है, मैं सब डॉक्टर्स लोगों को, जो निजी डॉक्टर है उनको भी मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप कृपया करके, जैसे बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल आइडेंटिफाई हुए जहाँ पर रोड एक्सीडेंट्स के ऊपर में अगर कोई पेशेंट जाता है तो वो डॉक्टर्स भी उसको ज़्यादा चार्ज नहीं करते हैं। जहाँ तक आप सोच रहे हो कि ऐसा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं कि वो मानवतावादी दृष्टिकोण रखते हैं और कुछ कुछ डॉक्टर्स हो गए वैसे नहीं, लेकिन कैसा है कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर मानवतावादी दृष्टिकोण रख, क्योंकि ये जो रहता है ना उसका भी कर्तव्य रहता है कि वो इंसान की ज़िंदगी बचाए।
नहीं, लेकिन बहुत कुछ ऐसे भी होते हैं वो कसाई से कम भी नजर नहीं आते।
तो ये कोशिश हो रही है और उसके हिसाब से हम अभी ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स को, ज़्यादा से ज़्यादा हॉस्पिटल जो उसके दायरे में आते हैं उसकी भी एक लिस्ट है कि जिसमें कौन से कौन से, जैसे nagpur सिटी में कौन से कौन से दवाखाने हैं, जैसे अभी क्या जीएमसी है और मेयो हॉस्पिटल है, आईजीएमसी है, वहाँ पर तो पेशेंट जाते ही है, लेकिन इसके सिवा भी बहुत सारे लता मंगेशकर हॉस्पिटल में भी जा सकते हैं। बहुत सारे हॉस्पिटल ऐसे हैं कि उसमें आपको ज़्यादा चार्जेस नहीं लगेंगे और आपको मानवतावादी दृष्टिकोण रख के उनको आपका ज़िंदगी बचाया जाएगा।
बिल्कुल, डॉक्टर को भगवान का, डॉक्टर को भगवान का दूसरा रूप मानते हैं, क्योंकि corona के कार्यकाल में कुछ ऐसे डॉक्टर थे जिन्होंने 24 घंटाएं अपनी सेवाएं दी है। वे भी खुद संक्रमित हुए हैं, घर से दूर रहे, परिवार से दूर रहे, मगर अपने लोगों के लिए, मरीजों के लिए दिन रात कामकाज किए, कई लोगों की जानें बचाई है। ऐसे भी बहुत ही शानदार, जानदार और सबका दिल जीतने वाले भगवान रूपी डॉक्टर एक तरफ थे, तो वहीं बेलसरे साहब मैं आपको ये भी बताऊँ कि दूसरी और यदि सिक्के का दूसरा पहलू देखा जाए तो सेकंड पार्ट में कुछ ऐसे कसाई डॉक्टर दिखाई दिए जो जिन्होंने पूरी तरह से डकैती की है, लूटमार की है, एक्सप्लॉयटेशन किया है। ऐसे डॉक्टर के ऊपर में भी फिर कानूनी कार्रवाई हो चुकी थी। मगर दो टाइप के डॉक्टर इस समाज में हैं, अच्छे डॉक्टर भी हैं, बुरे डॉक्टर भी हैं। अभी
संजय जी, ऐसा है कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर अच्छे होते हैं, नाइन्टी परसेंट डॉक्टर अच्छे होते हैं। कुछ पाँच दस डॉक्टर परसेंट डॉक्टर जो खराब अगर उन्होंने नहीं किया उसकी वजह से पूरे नाइन्टी परसेंट डॉक्टर्स को हम बुरा नहीं बोल सकते, क्योंकि हमारे डॉक्टर्स मंडली जो है, मैं भी खुद एक डॉक्टर हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मैं खुद को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरी पूरी डॉक्टर मंडली जो है तो वो बहुत अच्छा काम करती है, ये मुझे भी मालूम है, मैंने खुद आंखों से देखा है।
नहीं, हम
और एक्सीडेंट्स के बाद देखो क्या होता है कि मेडिकल प्रोफेशन बहुत वास्ट है, इमेजिन नहीं कर सकते इतना वास्ट है। आजकल तो छोटी-छोटी चीज़ों के लिए बहुत सारे स्पेशलिस्ट आ रहे हैं। तो मेरे को कहने का मतलब ये है कि डॉक्टर लोग जो होते हैं वो अच्छे ही होते हैं। और एक्सीडेंट्स के बारे में हमारा जो विषय है वो एक्सीडेंट्स के ऊपर चल रहा है, तो रोड एक्सीडेंट्स के ऊपर में जब भी कोई ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है तो हमारी सारी डॉक्टर्स का जो टीम है वो कॉपरेट करती है। और मैं अभी भी आपको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप कॉपरेट करिए और कोई भी एक्सीडेंट्स अगर होता है किसी का भी तो उसको जान बचाना आपका पहला कर्तव्य है। उसके बाद में फिर पुलिस डिपार्टमेंट की कार्रवाई बाद में की बात है।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि डॉक्टर बेलसरे साहब ने कहा, हम भी यही कह रहे हैं कि इस कार्यक्रम के माध्यम से कि ये जो विषय था, ये डॉक्टर, डॉक्टर क्या है ये हमने इसलिए बताया क्योंकि ये रिलेटेड उस विषय से था, इसलिए हमने डॉक्टर का पहला और दूसरा रूप दोनों बताया। यकीनन आपके जैसे जो अच्छे डॉक्टर हैं और भी समाज में हैं, जो हमारे स्टूडियो में आए डॉक्टर डॉट कॉम इस प्रोग्राम में, हमने उनको काफ़ी हाइट दिया है, काफ़ी बातचीत लोगों से रूबरू करवा के उनके कामकाजों को, उनके कामकाजों की सराहना भी की है। खैर, तो डॉक्टर बेलसरे साहब, मेरे को एक सवाल ये भी पूछना था कि कहते कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, और इस पद चिन्ह पे चलते हुए सर आपके पास काफ़ी डिग्रियां है, जैसे कि कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने आपके बारे में लोगों को बताया था। तो सर आपके पास काफ़ी डिग्रियां और यह पाने के लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी, और ख़ास तौर पे कुछ भी बड़ी पढ़ाई जब करना होता है तो किसी ना किसी से इंस्पिरेशन या प्रेरणा मिलती है, तो सर आपको प्रेरणा किससे मिली? और मेरा दूस-, तीसरा सवाल ये था बेलसरे साहब, आज के जो युवा वर्ग है वो शिक्षा, उनको पढ़ना बहुत है, तो शिक्षा को लेकर क्या मार्गदर्शन करना चाहोगे? कुछ बच्चे एमपीएससी यूपीएससी की तैयारियां जरूर करते, बड़े-बड़े कामकाज करते, मगर वे सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे में क्या कहते हैं आपके अनुभव एजुकेशन को लेकर?
ऐसा है संजय जी, मेरे पहले से जो एक मेरे आदर्श रह चुके हैं वो थे डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी, कि जिन्होंने भारत का संविधान लिखा है। और भारत का संविधान ही नहीं तो आप जहाँ जहाँ उन्होंने ऑक्सफोर्ड में वो जहाँ पर पढ़े हैं, उन्होंने देखा है अमेरिका और इंग्लैंड में उनके पुतले हैं। अब ऐसे फॉरेन कंट्री में ऐसा एक भी इंसान नहीं है कि जिसके इतने सारे पुतले हो के लोग उसको मानते हैं। हमारा वो भाग्य है कि हम इस धरती पे और हमारे महाराष्ट्र में डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर पढ़े लिखे और उन्होंने इतनी सारी डिग्रियां लेके पूरा समाज का उत्थान किया है। उन्होंने जो उत्थान किया उनका आदर्श रख के मैंने अपने आप को ढाला है। मैं कोशिश किया है कि अगर एक इंसान बाबा साहेब आम्बेडकर जैसा हो सकता है, उन्होंने अगर इतने सारा मेहनत की है तो मैं क्यों नहीं बनूं। और मैं उनके चरण कम, कमलों पे पैर पे पैर रख के मैंने कोशिश किया और मैं सक्सेस हुआ। आज मैंने जो डिग्रियां ली हैं तो कैसा होता है कि मेरे को अच्छी, मैं क्लास वन ऑफिसर था, मेरी अच्छी नौकरी थी, मेरा सब कुछ था, उसके बावजूद भी इतना कुछ पढ़ने की मैंने कभी ये किया था। क्या रहता है, डिप्रेस मारने वाले फ्रेंडशिप भी बहुत रहते हैं। उन्होंने मुझे बहुत का फ्रेंड, अरे क्यों पढ़ रहा है इतना, क्या ज़रूरत है पढ़ने की, ऐसे डिप्रेस करने वाले बहुत सारे दोस्त थे। नाइन्टी परसेंट लोग डिप्रेस करने वाले, दस टक्के लोग रहते हैं जो आपको बोलते हैं नहीं यार तू पढ़ आगे बढ़। मेरे साथ में भी ऐसे कई कई हादसे हुए, लेकिन मैं अंदर एक जीत थी कि मुझे कुछ तो करना है। और मैंने उसी हिसाब से, जैसे मैंने bachelor of veterinary science, master of veterinary science, PhD, उसके बाद में LLB, LLM, constitution of India with consumer protection act, बाद में एमबीए फाइनेंस, बाद में ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ये सारी जो बाद में doctor medicine homeopathy, advance English course, ये जो भी मेरे साथ में जो हुआ है, तो मेरे अनुभव के हिसाब से मैंने अपने आप को कोशिश किया कि मैं कुछ ना कुछ जरूर करना चाहूँगा। और ये मेरी सारी डिग्रियाँ जो है मैं पूरे समाज को समर्पित करता हूँ। ये मेरे लिए नहीं है, आपके लिए है। अगर मेरे लेक्चर से और मेरे अगर किसी मेरे अनुभव से अगर आप पढ़ लिख के आगे बढ़ते हो तो इससे बढ़कर कोई बात होगी नहीं।
बिल्कुल।
अच्छा, उसके साथ में मुझे ये भी कहना है कि ये जो बातें हैं अभी युवा वर्ग जो है आजकल तो क्या है कि ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में पूरा थक जाता है, ये बराबर नहीं है, क्योंकि आप मेहनत करोगे तो ही आप आगे बढ़ सकोगे। वो बोलते हैं ना, standing on the footpath gazing at the sky, how can you make up if you never try. So you always try, try try but never cry. आज के लड़के क्या होते हैं, थोड़ा ट्राई करते फिर क्राई करना शुरू करते हैं। तो मैं चाहे चाहता हूं कि कोई ट्राई करते रहिए आप और आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। क्राई मत करिए, क्योंकि जिंदगी में क्या होता है कि कोई मेहनत करने के सिवा कोई नहीं। आज जितने भी बड़े लोग हैं ना, जिन्होंने भी आज तक इतना जो प्रगति की है, उसमें सब लोगों ने बहुत मेहनत की है। ऐसे कोई भी ऐसा किसी को भी सक्सेस नहीं मिलता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है तभी जाके सक्सेस मिलता है।
बिल्कुल, प्रैक्टिस में के मैन परफेक्ट, ऐसा इनका कहना था। और हम सब ने जीवन में काफ़ी अच्छी शिक्षा लेना चाहिए। जब शिक्षा हम लेते हैं, शिक्षण लेते हैं, तो कई हमें ट्रबल भी आते हैं और ये आना ज़रूरी है, क्योंकि जीवन में यदि ट्रबल नहीं होगा तो वो इंसान सक्सेस कैसे होगा। और इसी के लिए ट्रबल को या स्ट्रगल करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कहते हैं कि struggle is the key of our life. अगर जब तक स्ट्रगल नहीं होगा हम आगे बढ़ नहीं सकते, क्योंकि वो बोलते हैं ना कि happy life do not come easy, तो ये भी एक पार्ट उसके अंदर होता है। सर ये तो तमाम बातें थी, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम बाहर के लोगों को लोगों को बहुत कुछ बताते हैं, बहुत कुछ चलते हैं, लेकिन हमारे घर के लोगों के लिए कुछ संस्कार नहीं होते। कहने का तात्पर्य है कि सर आप प्रादेशिक के अधिकारी हो, क्या आपने अपने ऑफिस के अधिकारियों को आरटीओ में आने वाले ग्राहकों से कैसे बर्ताव करें, इसके बारे में कोई मार्गदर्शन या कार्यक्रम लिया है क्या?
आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा और अभी पिछले आठ पंद्रह दिन पहले हमने हमारे माननीय जो भुयार साहब है, आरटीओ साहब, उनके मार्गदर्शन में हमने एक परिसंवाद भी रखा था और हमने एक इंटरव्यू भी रखा था और जितने हमारे जो असिस्टेंट इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर्स है उनको बुला करके उनको बताया कि हमारा जो सामने का जो व्यक्ति आता है आरटीओ के अंदर में, तो उसके साथ में बर्ताव कैसा करना चाहिए। और सबसे पहले कैसा होता है कि आरटीओ में बहुत बार कंफ्यूजन होता है कि अगर लाइसेंस निकालने जाना है तो कहाँ जाना चाहिए, कैसा जाना चाहिए, पता नहीं रहता है कौन सी खिड़की है, कैसा है। तो हमने क्या हुआ कि किस इंसान के पास में क्या काम है उसकी हमने एक यादी बनाई है और हमने एक अपना हेल्प डेस्क खोल के रखा है। अभी आप हमारे M S thirty one nagpur शहर के अंदर में आप आओ, आओगे तो वहाँ पर आपको एक हेल्प डेस्क मिलेगा, हमारा बाकायदा एक असिस्टेंट इंस्पेक्टर वहाँ पर मिलेगा आपको और वो आपको पूछेगा कि भाई आपको क्या चाहिए, आपको क्या काम करना चाहिए, किस काम के लिए आप आए। कोई आरसी बुक के लिए आता है, कोई अपना लाइसेंस के लिए आता है, तो उसका मार्गदर्शन करने के लिए हमने वहाँ पर रोटेशन में पूरे इंस्पेक्टर्स लोगों को रखा है और सबको बताया कि आप पहले तो सब सौजन्य से के साथ में बात करिए, क्योंकि क्या होता है कि चाय से केटली बहुत गर्म होती है। हमारे बहुत सारे क्लर्क लोग भी है, उनको भी बता के रखा है कि आप सबसे अच्छे से बात करिए। और उनको क्या रहता है, बहुत सारे लोग बहुत बड़े बड़े आसामी रहते हैं, जब आते हैं ना तो आए दिन बात करने का ढंग इनको नहीं रहता है। तो मैनर्स और एटिकेट्स क्या होता है कि वो खुद को भी खुश करता है और सामने वालों को भी खुश करता है। तो हमने बोला कि आप मैनर्स और एटिकेट्स के साथ में किसी से भी बात करते रहिए और उनके जो भी प्रॉब्लम्स है उसको समझ लीजिए पहले, उनका सुन लीजिए पहले। बहुत बार क्या होता है कि सुनते नहीं है, वो बोलने के पहले अपना सुना देते, मेरा ऐसा नहीं वैसा नहीं, वैसा नहीं होगा। पहले आप सामने वाले का सुन लीजिए, उसके बाद में वो सुनने के बाद में जब वो बता देगा कि ऐसा प्रॉब्लम है तो फिर उसको बताने के भाई तीन नंबर की खिड़की में ये ये व्यक्ति बैठे हैं, इनके पास में आपका काम ऐसा ऐसा होगा, आपका लर्निंग लाइसेंस है तो आपको पहले लर्निंग लाइसेंस के लिए सबसे पहले क्या होता है, लर्निंग लाइसेंस कैसा निकाला ये मालूम नहीं है। तो सबसे पहले क्या होता है कि आजकल पूरा ऑनलाइन सिस्टम हो गया है और हमारा जो है W W W Sarathi dot N I C dot in ये वेबसाइट के अंदर में आपको पूरे महाराष्ट्र के अंदर में आपको लाइसेंस निकालने का होगा तो आपको उसके ऊपर पूरा पता चल जाएगा कहाँ कैसा करना है क्या। ये वेबसाइट जो पूरे इंडिया के अंदर में भी है, अंदर इंडिया में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमारा मोटर व्हीकल एक्ट है 1988 और सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स 1989, ये पूरे कन्याकुमारी से कश्मीर तक के सेम है।
इसलिए क्या होता है कि एनआईसी को देके रखा है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली के अंदर में, उनको पूरा दे के रखा है। और अभी पहले पहले तो लर्निंग लाइसेंस निकालने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है। अपॉइंटमेंट के बाद में जो आपको तारीख मिलेगी उस तारीख को आप पूरा डॉक्यूमेंट्स ले जाने पड़ते हैं आपको। और वहाँ पर आप हमारा जैसे भी कंप्यूटराइज क्वेश्चन एंड आंसर होते हैं वो उसको सिंपल सिंपल क्वेश्चंस रहते हैं, उसका आंसर कोई भी दे सकता है, वो करके उसमें पास होना पड़ता है, सिक्सटी परसेंट पासिंग होता है। वो होने के बाद में एक महीना रुकने का, एक महीना रुकने के बाद में फिर परमानेंट लाइसेंस के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। बहुत लोगों को पता नहीं रहता, मैंने अक्सर देखा है तीन महीने हो जाते हैं, जो छह महीने का वैलिडिटी होता है लर्निंग लाइसेंस का। जैसे आपने एक जनवरी को लाइसेंस निकाला तो तीस जनवरी या तीस जून तक के उसका एक्सपायरी रहेगा। तो ये छह महीने के अंदर में समझने के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। तो क्या होता है, लोग मार्च महीना भी हो जाता है, अप्रैल महीना, फिर भी अपॉइंटमेंट निकालते नहीं। और बाद में फिर क्या होता है, जब अपॉइंटमेंट निकालने जाते हैं तो उनका मिलता है कि अगस्त महीने का अपॉइंटमेंट, जब तक कि उसका तीस जून का लाइसेंस खत्म हो गया रहता है। फिर बोलते हैं हमको पता ही नहीं है। तो ये नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने बताया कि आप कैसा भी लर्निंग लाइसेंस निकालने के बाद में एक महीना कंपलसरी वेटिंग पीरियड होता है, उसके बाद में आप परमानेंट लाइसेंस के लिए आप अपॉइंटमेंट लीजिए। और अपॉइंटमेंट जिस तारीख को मिला उस तारीख को आप आरटीओ में जाइए और वहाँ पर इंस्पेक्टर आपको पूरा टेस्ट करेगा, आपके सिग्नल्स कैसे देते हैं, जैसे टू व्हीलर के है, फोर व्हीलर के है, सिग्नल्स कैसे होना चाहिए, आप वो आठ का आंकड़ा होता है उसके अंदर में आप मोटरसाइकिल कैसा घुमाते हो, या फिर कार चलाते समय आप कौन से कौन सी प्रिकॉशन देखते हो, राइट साइड का इंडिकेशन कैसा है, लेफ्ट साइड का इंडिकेशन कैसा, स्टॉप करने के लिए कैसा इंडिकेशन होना, ये सब आपको जरूरी होता है। ये आप करके जाओगे तो आप जरूर पास हो जाओगे।
बिल्कुल सर, मेरा जाते जाते आखिरी का सवाल ये था कि कुछ ऐसे अभिभावक हैं, पेरेंट्स हैं, जो अपने बच्चों को जिनकी उम्र कम होती है उन्हें टू व्हीलर दे देते हैं हाथ में चलाने के लिए, या बहुत ज़्यादा रईस अमीरजादे जो लोग होते हैं वे अपने बच्चों को फोर व्हीलर गाड़ी दे देते हैं जिनकी तो, और इससे में कहीं एक्सीडेंट होता है तो ऐसे समय में क्या एक्शन उन पालकों के ऊपर में होना चाहिए जो अपने नादान जिनकी उम्र अठारह से कम है ऐसे बच्चों को गाड़ियां देते हैं, वाहन देते हैं?
नहीं, वो बहुत बहुत गलत है ये, क्योंकि क्या होता है कि हमारा जो ब्रेन डेवलपमेंट है ना, ये अठारह साल तक के पूरा डेवलपमेंट हो जाता है ब्रेन का। और अगर अठारह साल के नीचे अगर पंद्रह साल का, सोलह साल के बच्चे को अगर आप फोर व्हीलर देते हो और अगर उसने गाड़ी चलाते चलाते कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो पूरी लाइबिलिटी जो होती है ना पेरेंट्स के ऊपर आती है, उसको बोलते हैं विकेरियस लाइबिलिटी। तो उसमें कैसा होता है कि बच्चे ने गलती किया लेकिन पेरेंट जिम्मेदार, तो उनको भी सजा होती है। तो ये नहीं होना चाहिए करके मैं सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप अपने बच्चों को बिना लाइसेंस के गाड़ियों में मत बिठाइए, भले वो कितना भी एक्सपर्ट हो, क्योंकि डिसीजन लेना बहुत जरूरी होता है। जब आए दिन रास्ते पे हम गाड़ी लेके चलते हैं ना तो बहुत सारे डिसीजन लेने पड़ते हैं, कब ब्रेक मारना चाहिए, कब लेफ्ट कब राइट, और वो जो ब्रेन डेवलप होगा ना, जितना ज़्यादा ब्रेन डेवलप होगा उतना डिसीजन लेने के लिए अच्छा होता है। लेकिन बच्चे जो होते हैं वो उनका डेवलपमेंट नहीं होने की वजह से वो गलतियां करते हैं और गलती में बहुत सारे फैटल एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। तो ये फैटल एक्सीडेंट्स नहीं होने चाहिए, इसलिए हम आपको सबको गुजारिश करते हैं कि आपके बच्चों को आप बिना लाइसेंस के कभी भी कोई भी टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो कृपया करके दीजिए मत। ये मेरा आज का हाथ जोड़ के विनती है सब लोगों को, क्योंकि अक्सर ये गलतियाँ हो रही है और ये गलतियाँ नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल।
पूरे भारत में हो रही है, महाराष्ट्र नहीं है, पूरे भारत में यही गलती हो रही है। और ये एक्सीडेंट्स के रेट जो ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो उसमें नहीं होना चाहिए करके इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। ओवर स्पीडिंग
कुछ लोग तो ऐसे होते कुछ लोग तो ऐसे होते बेलसरे साहब के रेड लाइट जब लगा रहता है तो रुकना चाहिए, लोग रेड लाइट में चलते हैं और ग्रीन लाइट में जब शुरू होता है तो दूसरी साइड वाले लोग वेट करते रहते हैं।
तो वो भी एक कारण है एक्सीडेंट्स का। जैसे आपने देखा होगा रेड लाइट लगा है, वो देखते हैं कि कहीं आरटीओ का हवलदार या फिर पुलिस का हवलदार कोई दिखता है क्या? आरटीओ में तो हवलदार का पोस्ट नहीं है, लेकिन जैसे भी आपको देखा होगा कि जैसे भी ट्रैफिक पुलिस होते हैं तो देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस नहीं तो रेड सिग्नल में से गाड़ी चला लेते तो वैसा ज़रूरी नहीं है। वो आप अच्छे से रेड सिग्नल आएगा उस समय आप रुकिए और जब आपका ग्रीन सिग्नल आएगा तभी आप आगे बढ़िए। उसमें भी बहुत सारे एक्सीडेंट्स हो रहे हैं टू व्हीलर के, तो ये नहीं होने चाहिए, इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान। और जैसा होता है आपने बताया मैंने, ओवर स्पीडिंग सबसे इंपॉर्टेंट का, कारण है एक्सीडेंट्स का। बाद में ओवरटेकिंग भी है, ओवरटेकिंग और स्टंटबाजी तो है। अपने क्या होता है कि अपने किसी माशुका को पीछे बिठा के मैं देखो कितने स्पीड से गाड़ी चला रहा हूँ, ऐसा दिखाने के लिए भी बहुत सारे लोग स्पीड में गाड़ी चलाते हैं और उसमें भी एक्सीडेंट्स होते हैं। ये भी होना होना नहीं चाहिए, ये ध्यान में रखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है ये।
रूप कुमार बेलसरे साहब आए और जिन्होंने काफ़ी अच्छी जानकारी दी है। इनके जानकारी से एक अवेयरनेस बढ़ा हुआ है। हो सकता है कि आपका जीवन भी अच्छा जाएगा और जो कुछ बच्चे के हाथ में गाड़ी देते वो नहीं देंगे और जो ट्रैफिक का पालन नहीं करते वो भी अभी सबक सीख लेंगे। जो हेलमेट नहीं पहनते, सीट बेल्ट नहीं पहनते, उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छी एक सीख थी। आप सभी ने अच्छा रहना होगा क्योंकि यदि आप अच्छे रहोगे तो एक्सीडेंट का जो रेशो है वो बहुत कम होगा और आपकी देश को ज़रूरत है, आपको आपके परिवार की ज़रूरत है, ये बात ध्यान में रखना है। और सभी ने सुचारू ढंग से परिवहन के नियमों का पालन करते हुए इस रफ्तार के सफ़र में अच्छे से अपना वाहन चलाना चाहिए, पूरे सुरक्षितता के साथ चलाना चाहिए, यही समय की मांग है। सर, आज आप हमारे INBCN के स्टूडियो में खास मुलाकात इस कार्यक्रम के लिए है और जो काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी हमारे तमाम तमाम लाखों दर्शकों को आपने दी है, मैं दिल से आपका बहुत बहुत थैंकफुल हूँ, स्वागत करता हूँ, आपका आभारी हूँ।
दो चीज़ें जाते जाते बोलूँगा, मेरे भारतवर्ष के सभी सभी नागरिकों से नम्र विनती है कि आप अपना हेलमेट पहन के ही गाड़ी चलाइए, सीट बेल्ट पहन के ही आप फोर व्हीलर चलाइए और किसी भी ओवर स्पीड में मत पड़िए। वो बोलते हैं स्पीड थ्रिल्स बट किल्स, तो थ्रिलिंग जो एक्सपीरियंस है स्पीड का उसको आप अवॉइड करिए। Just think that somebody is waiting for you in your house. आपके बच्चे हैं, आपकी बीवी है, सब लोग आपके लिए रुके हुए हैं, इसलिए उनके ऊपर ध्यान रख के आप कभी भी कम से कम स्पीड में गाड़ी चलाइए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। और जिंदगी अच्छे से रखिए आप, और अपना जिंदगी आपके साथ में बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं उनका भी ध्यान रखिए। और अपना जो सबसे बड़ा वर्चू है आपका, जितने सारे गुण है आपके अंदर में, वो आप एक्सीडेंट्स में पूरे गंवा बैठते हैं। इसलिए कोशिश करिए कि आप स्पीड से गाड़ी नहीं चलाएँगे और मद्यपान करके गाड़ी नहीं चलाएँगे, ओवर स्पीड में गाड़ी नहीं चलाएँगे, ओवरटेकिंग नहीं करेंगे। साथ में आप डिस्ट्रैक्शन माइंड में भी गाड़ी नहीं चलाएँगे, दिमाग कहीं और है और गाड़ी चला रहे हैं ये भी नहीं करेंगे आप। और रेड सिग्नल के ऊपर में भी गाड़ी चलाते समय आप नियम का पालन करेंगे। जितने भी रोड चिन्ह है, इंफॉर्मेशन साइंस है, कॉशनरी साइंस है, मैंडेटरी साइंस है, उसको ध्यान रखेंगे और तभी आप गाड़ी चलाएँगे तो आपके एक्सीडेंट्स कम से कम होंगे। भारत को हमको एक्सीडेंट मुक्त बनाने का है और पूरे भारत देश की जनता को मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप धीरे गाड़ी चलाइए और एक्सीडेंट्स होना नहीं चाहिए, इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा ध्यान रखिए। और इतना thank you very much Sanjay ji, आपने मेरे को समय दिया, मैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। तो दर्शकों, आप थे प्रादेशिक परिवहन विभाग के अधिकारी डॉक्टर रूप कुमार बेलसरे, जो आज खास मुलाकात इस कार्यक्रम में। अगली बार फिर किसी डिपार्टमेंट के एक नए अधिकारी से हम आपको रूबरू करवाएँगे। तब तक दीजिए संजय मीरे को इजाज़त। आप देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम खास मुलाकात nagpur। नमस्कार नमस्कार सर।
नमस्कार।